Hello friend, welcome to my channel. आज हम Ladies Top बनाएंगे जो कि सीवलेस टॉप होगा। ये देखिए, मैंने टॉप बनाने के लिए कपड़े की लंबाई 22 इंच ली है और इसकी चौड़ाई 24 इंच है। यहाँ से हमें कपड़े की चौड़ाई नापनी है। साढ़े चार इंच की चौड़ाई पे हम कपड़े को ऐसे फोल्ड करेंगे एक बराबर में, फिर यहाँ किनारे की साइड में फोल्ड करेंगे और सीधी सिलाई चला लेंगे। ये देखिए, ऐसे हमें सीधी सिलाई चलाकर इस लाइन को कंप्लीट कर लेना है। अब हम कपड़े को बीच में से फोल्ड करेंगे। कपड़े को बीच में से फोल्ड करने के बाद साढ़े तीन इंच की चौड़ाई पे टिक लगाएंगे, फिर छः इंच की लंबाई पे टिक लगाएंगे और स्केल की सहायता से स्टिक को हम यहाँ पर लाइन अप कर लेंगे। अब हम हल्का सा गोल शेप में ऐसे लाइन अप करेंगे। जिस शेप में हमने लाइन अप किया है बिल्कुल उसी शेप में कपड़े को कट कर लेना है। तो ये देखिए फ्रेंड, कुछ इस तरीके से कपड़े में हमने cutting की है। अब हमें लास्टिक लेना है। अब हम लास्टिक लगाने के लिए लास्टिक की लंबाई नाप लेंगे। मैंने साढ़े नौ इंच ली है, आप अपने हिसाब से कम बेसी कर सकती हैं। साढ़े नौ इंच पे मैंने टिक लगा लिया है। अब हम लास्टिक को कपड़े के अंदर ऐसे डालेंगे और यहाँ पर हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। सिलाई चलाने के बाद अब हमें कपड़े के अंदर लास्टिक को परफेक्ट शेप में बैठा लेना है और लास्टिक के बगल में यहाँ से हम सीधी सिलाई चला लेंगे। जब आप कपड़े को परफेक्ट शेप में ऐसे बैठाएंगे तो आपका लास्टिक का छाप कपड़े पे दिखेगा, उसी के हिसाब से आपको सीधी सिलाई चला लेनी है ऐसे। अब हम लास्टिक को ऐसे खींचेंगे। ये देखिए, जहाँ पर हमने टिक लगाया है वहाँ पर हमें ऐसे सिलाई चला देनी है। अब हम यहाँ से धागे को और एक्स्ट्रा लास्टिक को कट कर लेंगे। कपड़े को सीधा करके हम चारों तरफ में कपड़े को अच्छे से ऐसे फैला देंगे। कहीं भी हमारा चुनट इस तरह नहीं होना चाहिए कि एक तरफ ज़्यादा चुनट हो और एक तरफ कम चुनट हो। यहाँ पे हमें लास्टिक के ऊपर सिलाई चलानी है। अब ये देखिए, कपड़े को हम टाइटली ऐसे खींचेंगे और इसके बीच में सीधी सिलाई चला देंगे। इस तरीके से आप अपने लास्टिक वाले डिज़ाइन में चुनट ऐसे आसानी से बना सकते हैं। ये देखिए, इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद फ्रेंड, सेम साइज का हमें पीछे का पल्ला भी बिल्कुल इसी तरीके से तैयार कर लेना है। ये देखिए, हमने आगे का और पीछे की साइज का पल्ला तैयार कर लिया है। अब हमें उरेबी कटा हुआ एक लंबा सा कपड़ा लेना है जिसकी चौड़ाई दो इंच है। इस कपड़े को फोल्ड करके हम यहाँ पर लगाएंगे और इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे।
अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं और रोज़ाना एक नए डिज़ाइन की वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें, जिससे हमारी आने वाली नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पर हमें 9 इंच की लंबाई नापकर टिक लगानी है। वैसे आप लंबाई अपने हिसाब से नापिएगा, आपका कितना लंबा पट्टा होना चाहिए उस हिसाब से। तो मैंने पट्टे की लंबाई 9 इंच ली है। अब जो हमारा दूसरी साइड का पल्ला है, यहाँ पर ऐसे ज्वाइंट करके इसके ऊपर सिलाई चला लेना है। तो ये देखिए, इस तरीके से आप इस डिज़ाइन को इजी स्टेप में तैयार कर सकती हैं। सॉरी, ये तो डिज़ाइन नहीं, ये तो टॉप है। तो ये देखिए, यहाँ से हम धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद अब हम कपड़े को फोल्ड करेंगे। ये देखिए, यहाँ से हमें कपड़े को ऐसे फोल्ड करना है। ऐसे फोल्ड करके ऊपर की साइड से सिलाई चलाएंगे। सिलाई चलाते समय इस बात का ध्यान रखें, फोल्ड किया हुआ हमारा कपड़ा कहीं चौड़ा और कहीं पतला नहीं होना चाहिए, एक साइज में होना चाहिए, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं। तो ये देखिए, कपड़े को ऐसे फोल्ड करके हमने चौड़ी पट्टी का पैटर्न अच्छे से ज्वाइंट कर लिया है। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। तो ये देखिए, आगे पीछे के पल्ले में हमने पट्टी को अच्छे से ज्वाइंट कर लिया है। बिल्कुल इसी तरीके से दूसरे साइड में भी हमें ऐसी पट्टी लगाकर तैयार कर लेनी है। दोनों साइड में पट्टी लगाने के बाद अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। ये देखिए, अब हम दोनों पल्ले को ज्वाइंट करेंगे। तो हमें एक के ऊपर एक पल्ले को ऐसे लगाना है। और जो भी फ्रेंड आपका फिटिंग साइज है वो साइज नापकर किनारे की साइड से आपको सिलाई चला देनी है। इस बात का ध्यान रखें, आप अपना फिटिंग साइज नापकर ऐसे सिलाई चलाएंगी। अब हमें दूसरे साइड से भी सिलाई चला लेनी है। यहाँ से हम धागे को कट कर लेंगे। हमारी ये लाइन कंप्लीट हो चली है। इस तरीके से सिलाई करने के बाद नीचे की तरफ में हम कपड़े को हल्का हल्का फोल्ड करके सिलाई कर लेंगे। ये देखिए, ऐसे आपको सिलाई कर लेनी है। सिलाई करते हुए हमारी ये लाइन कंप्लीट हुई। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। अब हम कपड़े को सीधा करेंगे।
एक बात का ध्यान रखें फ्रेंड, अगर आपको ये टॉप ढीला हो तो यहाँ किनारे की साइड से आप अपने साइज़ के हिसाब से ऐसे सिलाई कर लेंगी। ये देखिए, यहाँ से आपको सिलाई चला लेनी है अगर आपको ये टॉप ढीला हो तो। इसे पहनने के बाद हमारे टॉप का ये देखिए, ये फाइनल लुक है, जो कि बहुत ही प्यारा लग रहा है। गर्मी में इसे ज़रूर ट्राई करें। Thanks for watching my video.